हेलो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा प्रार्थना पत्र कैसे लिखना है जिससे कि पूरा का पूरा नंबर मिले। इसमें एक चीज़ कॉमन होता है जो बहुत ज़्यादा लिखना जरूरी होता है, क्या होता है, क्या नहीं करना है, क्या करना है, ये सब मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं बता दूं, जितने नंबर में आता है, एक आध नंबर कट जाए नहीं बता सकता, मैं क्लियर बोलता हूँ जो भी बोलता हूँ, बाकी एक नंबर और उधर से कटने वाला नहीं है। अगर सही एग्जामिनर रहेगा, चेक करने वाला ना, वो दिमाग एकदम फ्रेश करके आया रहेगा घर से, ठीक है ना, समझ रहे हो ना, बस आराम से अगर आया रहेगा ना तो पूरा नंबर दे के जाएगा। हंड्रेड में टेन परसेंट और ऐड करके बोल दो वन हंड्रेड टेन परसेंट, यार मतलब कोई दिक्कत नहीं। बस मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, किसी भी चीज़ पे आ जाए, ये तो कॉमन है, ये तो अक्सर बनता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है अक्सर, मैं इसीलिए अक्सर ये वाला उठाया हूँ। आप किसी भी चीज़ पे अगर आ गया ना तो आप लिख के आएंगे, ये हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि आपको मैं समझाने जा रहा हूँ जो वो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है ना। जो कॉमन चीज़ें हैं जो एग्जाम में ज़्यादा पूछते हैं, पूछते मीन्स जो उनका टारगेट होता है चेक करने का कि बच्चे के अंदर क्या मुझे चेक करना है। लिखने तो सबको आता है, लेकिन चेक क्या करना है, मेन होता है भैया विषय। अगर यही चीज़ आप लिख दिए विषय ना, बस भाई साहब पूछो ही मत उसको, एकदम मस्त हो जाएंगे एग्जाम में, कसम से कह रहा हूँ। अब देखिए क्या लिखेंगे। सबसे पहले सेवा में माननीय प्रधानाचार्य महोदय, आप अपने स्कूल का नाम उत्तर प्रदेश, विषय जरूर लिखिएगा, जैसे किसके कारण है, बीमारी के कारण। देखिए बीमारी के कारण अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र, अब किसी गंदगी के कारण अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र, भैया बैंक के कारण जो भी रहता है बैंक में जमा हेतु कुछ कागज वगैरह के लिए, इसके लिए भी आ जाता है, तो उसके लिए लिख दीजिए हेतु प्रार्थना पत्र, इतना लिख दीजिएगा। विषय जरूर लिखिएगा, विषय इंक्लूड कर दीजिएगा, क्योंकि ये नंबर देने में ना पूरा रोल अदा करता अपना, तो नंबर अगर चाहिए तो विषय जरूर लिख के जाइएगा। अब देखिए महोदय, महोदय लिखने के बाद ऐसे आप थोड़ा सा बना दीजिएगा, क्योंकि अट्रैक्टिव लगेगा, जिससे कि आकर्षण हो जाएंगे, जो एग्जामिनर चेक करेंगे कॉपी आपका ना, वो आकर्षण हो जाए तो बेहतर होगा, मजा आएगा। क्या है, सविनय निवेदन यह है कि आपके विद्यालय का कक्षा बारहवां बारहवीं का छात्र हूँ, मतलब बारहवीं का छात्र हूँ, मुझे आज से बहुत तेज बुखार है, आप अपने हिसाब से लिखिएगा। अस्पताल के डॉक्टर ने डेंगू का ज्वर बताया है, दस दिनों तक पूर्णतः विश्राम करने का सलाह दिया है। यानी कि आपसे मैं निवेदन यह करता हूँ कि मैं कक्षा बारह का छात्र हूँ, मुझे आज से बुखार हो गया है, डॉक्टर को चेक कराया, मैं वैसे सिंपल अपने आपको अपने लैंग्वेज में समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। तो अस्पताल के डॉक्टर ने डेंगू का ज्वर बताया है, दस दिनों का पूर्णतः विश्राम करने का सलाह दिया है। अतः आपसे निवेदन है कि मुझे आज से बहुत तेज बुखार हुआ है, ठीक है, अस्पताल के डॉक्टर ने डेंगू का ज्वर बताया है, दस दिनों तक पूर्णतः विश्राम करने का सलाह दिया। अतः आपसे निवेदन है कि मुझे मंगलवार से शनिवार तक अवकाश प्रदान करें। बस सिंपल सी बात है, फटाफट लिखिएगा, टाइम मेरा जाता है आपका नहीं। इसको बनाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है भाई, ऐसे नहीं बन जाता। तो प्लीज़ इसको इसलिए लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा ना। तो इसमें लिखेंगे फिर क्या, आपका आज्ञाकारी शिष्य, ठीक है, यहाँ पर आपका आज्ञाकारी शिष्य। अपना नाम लिखना दीजिएगा, यक्स वाई जेड लिखिएगा, ध्यान दीजिएगा, यक्स वाई जेड अपना ना, नाम मत लिखिएगा। अगर रोल नंबर लिखना का मन कर रहा है तो यहाँ पर रोल नंबर लिख के नीचे यहाँ पर रोल नंबर लिख दीजिएगा। अगर आपको मन कर रहा है कि दिनांक भी लिख दूँ तो दिनांक इस साइड लिख दीजिएगा, नहीं तो मत लिखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। क्या लिखेंगे? सेवा में माननीय प्रधानाचार्य महोदय, मैं इस स्कूल से हूँ, उत्तर प्रदेश के, विषय जरूर लिख देना, बीमारी के कारण अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र मुझे चाहिए। सबने निवेदन है कि आपके विद्यालय का कक्षा बारहवीं का छात्र हूँ, मुझे आज से बुखार है, डॉक्टर ने बोल दिया है तुम आराम करो, विश्राम करो, इस तुम्हें यही चीज़ हुआ है, इसलिए मुझे अवकाश दे दो। बस बहुत सिंपल सी बात है। बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते रहे, प्लीज़ यार शेयर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।